नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि AMC security application को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा गाइस, अगर आप जानना चाहते हो कि AMC security application है क्या और इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने फ़ोन में क्या-क्या बेनिफिट यूज़ कर सकते हो, क्या-क्या बेनिफिट आपको मिलने वाले हैं, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने फ़ोन में AMC application को आपको जो है डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर प्ले स्टोर में आके आपको जो AMC security application को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो जैसे ही गाइस यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो अब गाइस यहाँ पर करना क्या होगा, देख सकते हो यहाँ पर न्यू पावर बूस्टर का एक ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो यहाँ पर आपको जो है स्वाइप करना है इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर आपको जो गेट स्टार्टेड वाला जो ऑप्शन मिलता है इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको परमिशन अलाउ करनी पड़ेगी। परमिशन अलाउ करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर की साइड में स्कैन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप अपने फ़ोन को डायरेक्टली स्कैन करना चाहते हो तो यहाँ पर जैसे ही आप स्कैन के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर आपका जो फ़ोन रहेगा वो स्कैन होना स्टार्ट हो जाएगा और आपके फ़ोन के अंदर जो भी कोई वायरस वगैरह रहेंगे वो यहाँ पर जो जितनी भी फाइल आपकी जो रहेगी वो बता देगा। उसके बाद यहाँ से आप क्लीन कर सकते हो। तो जैसे ही क्लीन पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपका जो फ़ोन है वो यहाँ पर सक्सेसफुली जो है क्लीन हो जाएगा और आपकी जो इतनी एमबी रिलीज हो उसकी यहाँ पर आपको बता देगा। तो यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड में बूस्टर वाला ऑप्शन है तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस देख सकते हो you need to allow access tap user, तो यहाँ पर आपको अलाउ करना पड़ेगा एक्सेस को। तो हम यहाँ पर ओके करते हैं। ओके करने के बाद इसकी जो परमिशन है उसे यहाँ पर आपको अलाउ करना होगा। तो चलिए गाइस यहाँ पर हम AMC की जो परमिशन है उसे हम यहाँ पर एक्सेस अलाउ कर देते हैं। एक्सेस अलाउ करेंगे उसके बाद यहाँ पर गाइस ओके वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। तो ओके पे जैसे ही यहाँ पर टाइमिंग चल रहा है उसके बाद यहाँ पर इसकी जो परमिशन है वो यहाँ पर जो है अलाउ हो जाएगी। देख सकते हो हमारी जो परमिशन है वो यहाँ पर अलाउ हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पर हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पर बूस्ट वाला ऑप्शन है तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर बूस्ट करने के लिए देख सकते हो यहाँ से सबसे पहले यहाँ पर बैक आएंगे। बैक आने के बाद बूस्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अलाउ पे करेंगे। हमारी जो परमिशन है वो फिलहाल यहाँ पर मुझे लगता है अलाउ नहीं हुई है। तो एक बार फिर से आपको चेक कर लेनी है, आपकी जो भी परमिशन है वो यहाँ पर अलाउ कर लेनी है। अगर आपको परमिशन अलाउ नहीं होती है तो यहाँ पर जो आप उसे जो है आ, नहीं कर सकते, यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर ओके पे हम क्लिक करेंगे। हमारी जो परमिशन हमने टिक कर लिया। उसके बाद यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे तो परमिशन यहाँ पर मुझे लगता है अब जो है अलाउ हो चुकी है। परमिशन अलाउ हो चुकी है। अब यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ से अब जो है हम यहाँ पर बूस्ट कर सकते हैं। तो देख सकते हो हमारी जो फाइल यहाँ पर आ चुकी है। अब गाइस यहाँ पर हम बूस्ट पर क्लिक करेंगे और गाइस बूस्ट पर जैसे यहाँ पर टिक करेंगे ऑल पर, उसके बाद यहाँ पर हमारी जो जितनी भी फाइल रहेगी, जो भी एप्लीकेशन रहेगी वो यहाँ पर बूस्ट हो जाएगी और बैकग्राउंड रनिंग में चल रही होगी तो यहाँ पर जो स्टॉप हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद सिक्योरिटी वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। सिक्योरिटी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो आपको जो एंटीवायरस का ऑप्शन मिलता है। उसके बाद यहाँ पर पेमेंट सिक्योरिटी, अगर आप आप पेड वाले सिक्योरिटी लेना चाहते हो वो भी ले सकते हो अपनी पेमेंट की सिक्योरिटी करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो एंटी फिशिंग है, उसके बाद वेब सिक्योरिटी है, सिक्योरिटी गार्ड है, उसके बाद यहाँ पर प्राइवेसी लॉकर है। तो बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर आप जो यूज़ कर सकते हो। अगर आपको यूज़ करना है तो यहाँ पर ये यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ से गाइज मैं बैक आऊँगा तो इस तरह से गाइज इस एप्लीकेशन को आप जो अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। AMC security application को कुछ इस तरह से आप अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।